जब भी ये लाइट जली हुई आएगी तो इसका मतलब आपका TCS बंद है। ऑन करने के लिए क्या करना होगा, फिर से आप हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल, आप देख रहे हैं PRG VLOGS। आज की वीडियो है हमारे Waring indicator और वार्निंग लाइट्स के ऊपर। आपने देखा होगा कि विंटर्स के टाइम पे हमारी गाड़ी ज्यादा ठंडी हो जाती है तो हम उसको एक दो मिनट सुबह सुबह स्टार्ट करते हैं। अगर हम ऑफिस जा रहे हैं या फिर अपनी गाड़ी को कहीं भी लेके जा रहे हैं, एक दो मिनट गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। सेम विथ समर में जब हमारी गाड़ी ज्यादा गर्म हो जाती है तब भी हम अपनी गाड़ी को स्टॉप करते हैं, इंजन को बंद करते हैं। ये सारे जो इंडिकेटर्स होते हैं, ये सारी वार्निंग लाइट्स आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में ही मिल जाती हैं। जैसे आपका एबीएस ठीक से काम कर रहा है नहीं कर रहा है, आपका TCS यानी कि traction control system, idle on off, electronic power steering, आपके एयर बैग, सीट बेल्ट, आपके डोर कोई ओपन तो नहीं है, सारे जो सिंबल्स होते हैं वो सारे आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में ही मिल जाते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इग्निशन को ऑन करते हैं। जैसे ही मैं अपने इग्निशन को ऑन करूंगा तो आप देखेंगे कि बहुत सारे वार्निंग लाइट्स आ गई हैं, Waring indicator, यही है हमारे वार्निंग लाइट्स और Waring indicator. अब ये सारे Waring indicator जब आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है तो गायब हो जाने चाहिए, डिसअपियर हो जाने चाहिए। इसका मतलब आपकी गाड़ी बिल्कुल सेफ है, आपकी गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन गाड़ी स्टार्ट करने के बाद भी कोई भी अगर इंडिकेटर रहता है तो it means कि आपकी गाड़ी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। तो हर इंडिकेटर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम को इंडिकेट करता है। तो चलते हैं सबसे पहले अपने लेफ्ट पे जो आपका ये ऑयल का निशान बना हुआ है यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसका क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है आपका इंजन ऑयल प्रेशर, यानी कि आपकी गाड़ी के अंदर इंजन ऑयल कम तो नहीं है, ये इंडिकेट करता है यहाँ से। सेकंड की बात करें, ये आपको एक ऑरेंज कलर की लाइट दिख रही होगी जिसपे इंजन का निशान बना हुआ है। इसे
Engine malfunction indicator.
इसका मतलब क्या होता है कि सपोज आपके इंजन में कुछ भी प्रॉब्लम है तो ये लाइट स्टार्ट करने के बाद भी जलेगी, ये बंद नहीं होगी। अगर आपने अपनी गाड़ी को स्टार्ट किया और ये लाइट फिर भी आ रही है तो इसका मतलब आपके गाड़ी के इंजन में कुछ प्रॉब्लम है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपनी गाड़ी को सर्विस सेंटर लेके जाना है। बात करें यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि ये इंजन माल फंक्शन के ऊपर एक और सिंबल बना आ रहा है, ये बैटरी का सिंबल है प्लस माइनस का। आ, ये इसका मतलब होता है कि आपकी गाड़ी की जो बैटरी की हेल्थ है या फिर आपकी गाड़ी को बैटरी चार्ज करने का जो सर्किट है वो ठीक से काम कर रहा है नहीं कर रहा है। जैसे ही आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट करेंगे तो ये सिंबल गायब हो जाना चाहिए, डिसअपियर हो जाना चाहिए। अगर आप देखेंगे यहाँ पे जो आरपीएम की सुई के एंड में एक सिंबल बना आ रहा है यहाँ पे, तो ये होता है आपका हैंड ब्रेक का सिंबल। जब भी आपकी गाड़ी में हैंड ब्रेक लगा हुआ होगा तो ये सिंबल आएगा। बात करें अगर यहाँ पे जो ऑरेंज कलर की लाइट है यहाँ पे ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं जिसमें एक व्हील बना हुआ है, तो इसका मतलब होता है आपका इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग व्हील, मतलब कि आपकी गाड़ी का जो स्टीयरिंग व्हील है वो बिल्कुल अलाइन है, ठीक से काम कर रहा है। गाड़ी स्टार्ट होते ही ये सिंबल डिसअपियर हो जाएगा।
बात करते हैं अगर आपके यहाँ पे इस तरह ये ये वाला जो सिंबल आ रहा है यहाँ पे जिसपे एक ह्यूमन बना हुआ है और एक सीट बेल्ट बनी हुई है, इसका मतलब होता है seat belt indicator. अब जब भी मैं अपनी गाड़ी में बैठा हूं और सीट बेल्ट नहीं लगाऊंगा तो ये इंडिकेटर आएगा ही। अब इस इंडिकेटर को मुझे अगर इसे हटाना है तो मुझे क्या करना होगा कि मुझे अपनी गाड़ी की सीट बेल्ट लगानी होगी। देखो मैं अपनी गाड़ी की सीट बेल्ट लगा रहा हूं और ये इंडिकेशन चले जाएगा। मैंने अपनी गाड़ी की सीट बेल्ट लगा ली है और ये इंडिकेशन चले गया। जैसे ही मैं अपनी गाड़ी की सीट बेल्ट हटाऊंगा ये इंडिकेटर वापिस आ जाएगा। तो यहां से भी आप पता लगा सकते हैं कि आपकी गाड़ी आपने सीट बेल्ट लगाया है या नहीं लगाया है। अच्छा, एक चीज और मैं बताता हूं आपको, यहाँ पे ये जो बटन दिख रहे हैं, यहाँ पे ये ऑफ लिखा हुआ है, ये ए ऑफ लिखा हुआ है, इनका क्या मतलब होता है ये इसके ऊपर स्पेसिफिक वीडियो मैं बना चुका हूं। इसे कहते हैं Traction Control System और इसे कहते हैं Idle On/Off. चलो एक बार देखते हैं कि इसका सिंबल आता है कैसे अपने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे। तो देखो अगर ध्यान से मैंने यहाँ पे फिंगर रख रखी है और मैं यहाँ पे इसको प्रेस करूंगा, जैसे ही मैं इसको प्रेस करूंगा तो यहाँ पे एक ऑरेंज कलर की लाइट आ जाएगी जिसपे ए ऑफ लिखा हुआ आएगा। अब, अब इस टाइम आपकी गाड़ी में Idle On/Off बंद हो चुका है, यानी कि आपने डेडिकेटली उसको बंद करा है। बाय डिफॉल्ट कंपनी हमेशा इसको ऑन करके भेजती है। अब इसको हमें ऑन करना है तो क्या करेंगे, देखो मैं पीछे जाता हूं और अपने इस पे फिंगर रखता हूं बटन पे, और जैसे ही मैं इसको प्रेस करूंगा तो ये गायब हो जाएगा। सेम विद आपका ये जो सेकंड बटन है यहाँ पे अगर आप देखेंगे यहाँ पे ये ऑफ लिखा हुआ है, ये होता है आपका TCS यानी कि Traction Control System. अब यहाँ पे आते हैं और इसको थोड़ा सा मुझे प्रेस करके रखना होता है, टू थ्री सेकंड के लिए मैंने प्रेस कर दिया है और ये प्रेस करते ही अगर आप देखेंगे तो एक्सट्रीम राइट में ये वाला सिंबल आ गया, ऑरेंज गाड़ी बनी हुई है और यहाँ पे ये जिगजैग और ऑफ। तो इसका मतलब है कि हमने अपनी गाड़ी का जो Traction Control System है वो डेडिकेट खुद ही बंद करा है, गाड़ी इसको बंद नहीं करी है। जब भी ये लाइट जली हुई आएगी तो इसका मतलब आपका TCS बंद है। ऑन करने के लिए क्या करना होगा, फिर से आप देखेंगे मैं बटन की तरफ आया हूं यहाँ पे और आप सिंबल देखेंगे, मैंने प्रेस किया बटन, मतलब आपका जो इंडिकेटर है वो गायब हो गया। अब इसका मतलब यह है कि आपकी गाड़ी में Traction Control System काम कर रहा है, आपकी गाड़ी में Idle On/Off System काम कर रहा है। अच्छा, एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा, ये जो आपके बीच में आप देखेंगे एक डिजिटल डिस्प्ले, इसे कहते हैं एमआईडी। अम, इसका क्या मतलब होता है, सारी चीजें मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं। आपको ये तो पता ही होगा कि फ्यूल गेज होता है, जितना ज्यादा ये ऊपर तक रहेगा इसमें यानी ये व्हाइट लाइटें आपको दिखेंगी, इसका मतलब आपकी गाड़ी में उतना ही ज्यादा फ्यूल है। और जैसे ये नीचे आ जाएगा तो इसका मतलब आपकी गाड़ी में फ्यूल कम हो रहा है, आपको फ्यूल फिल कराना है। तो राइट साइड में अगर आप देखेंगे जो ये सी से एस तक का जो लेवल दिखा रखा है, यानी कि जितना लेवल अप होगा इसका मतलब आपकी गाड़ी का जो इंजन का टेम्परेचर है उतना ही ज्यादा हाई होगा, और जितना ज्यादा कम होगा तो इसका मतलब आपकी गाड़ी का जो टेम्परेचर है बिल्कुल कूल डाउन है। तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट करें तो यहाँ पे जरूर चेक करें कि आपकी गाड़ी का जो टेम्परेचर है वो ज्यादा तो नहीं हो रखा है, आपकी गाड़ी के इंजन का टेम्परेचर ज्यादा तो नहीं हो रखा है। तो हमेशा गाड़ी स्टार्ट करने के बाद आपको ये चीज जरूर चेक करनी है कि ये टेम्परेचर, ये जो ब्लॉक्स हैं पूरे फिल नहीं होने चाहिए, हाफ से कम ही होने चाहिए, तभी आप अपनी गाड़ी को चलाएं।
सेम विद अगर आप देखेंगे ये वाला जो लाइट आ रही है आपकी वार्निंग लाइट, ये आपके हैंड ब्रेक के रिगार्डिंग होती है। अगर मैं आता हूँ यहाँ पे अपने हैंड ब्रेक की तरफ और मैं इसको प्रेस करता हूँ और मैं हटाता हूँ, जैसे ही मैं इसको हटाता हूँ ये लाइट यहाँ से जा चुकी है। हैंड ब्रेक लगाऊंगा, लाइट वापिस आ गई है। तो ये वाला काम, ये जो इंडिकेटर होता है आपके हैंड ब्रेक को बताता है। अब अगर देखते हैं कि हमारी गाड़ी में जितनी भी लाइटें आ रही हैं, जाती है नहीं जाती है अपनी गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए, तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, अपने क्लच को प्रेस करूंगा। यहाँ से ये मैंने क्लच को प्रेस कर दिया और अपनी अपनी गाड़ी को स्टार्ट करता हूं। तो आप देखते हैं यहाँ पे ये मैंने अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर दिया। स्टार्ट करते ही सारे इंडिकेटर जा चुके हैं। आप देखेंगे यहाँ पे हैंड ब्रेक का और सीट बेल्ट का, क्योंकि अभी मैं गाड़ी को चला नहीं रहा हूं, बैठा हुआ हूं, तो इसलिए मैंने सीट बेल्ट नहीं लगाई है और हैंड ब्रेक भी मैंने लगा रखा है क्योंकि मेरी गाड़ी स्टेशनरी पोजीशन पे। आप ध्यान से देखेंगे कि मेरे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे कोई भी warning indicator की लाइट नहीं आ रही है, इंजन ऑयल की, माल फंक्शन की, बैटरी की, स्टीयरिंग की, और भी बहुत सारी लाइटें थी। तो ये सारी लाइटें जो होती हैं ये बताती हैं कि आपकी गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम है। इस टाइम मेरी गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल ओके की रिपोर्ट है।
तो ये थी एक डिटेल वीडियो आपके warning indicator के ऊपर। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट पर रिप्लाई करता हूं। और यार एक बार फिर से बोलूंगा यार, वीडियो बनाने में मेहनत बहुत लगती है, तो एक लाइक एक सब्सक्राइब।